Hello and welcome to the second topic of daily scan. इस टॉपिक पर अपन बात करेंगे Dollarisation की। तो समझेंगे अपन Dollarisation होता क्या है, क्या कोई कंट्री है इस समय दुनिया में जो Dollarisation कर चुकी है, अर्जेंटीना का इस टॉपिक से क्या रिलेशन है, and most of all dollarisation करने से क्या फायदे और क्या नुकसान होते हैं। इन सब टॉपिक के बारे में अपन इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि नंबर वन, अर्जेंटीना का अभी रिसेंट में इलेक्शन हुआ है। जो इलेक्शन कैंडिडेट हुए हैं, जो नए प्रेसिडेंट बने हैं, वो है Javier Milei. इन्होंने अपने इलेक्शन कैंपेन में प्रॉमिस किया था कि once I come to the, यदि मैं इलेक्ट हो गया तो मैं जो अर्जेंटीना की currency है दैट इज पीसो, उसको चेंज कर दूंगा and we will adopt US dollars as a official currency. इसी टर्म को बोला जाता है Dollarisation. मतलब कि दो टर्म्स यदि आप देखोगे news में आपको मिलते रहेंगे ऑफन, एक है Dollarisation, एक है डी Dollarisation. Dollarisation क्या होता है? जब कंट्री अपनी currency को छोड़कर, सेल्फ की currency को छोड़कर US डॉलर्स को अडॉप्ट कर लेती है as the official currency for all the transaction. मतलब कि यदि US dollar becomes a legal transaction currency then that is known as dollarisation. आसान भाषा में समझें तो जैसे कि रुपीस है इंडिया में, रुपीस एक लीगल टेंडर है, मतलब कि यदि मुझे कोई भी सामान खरीदना है तो nobody can reject rupees for transaction, that is the idea of legal tender. ठीक है, लेकिन इसके बदले अब US dollar को एक्सेप्ट किया जाएगा as a currency. So peso will be replaced and US dollar will be adopted as a currency. इसके विपरीत एक और ट्रेंड देखा जाता है जिसे बोला जाता है डी Dollarisation. अब ये जो कंट्रीज हैं आप देखोगे, ये countries like Iran, Russia, China इस कॉन्सेप्ट को एडवोकेट कर रही हैं। इसमें होता क्या है, अभी आप जितने भी इंटरनेशनल ट्रेड कंडक्ट करते हैं कौन सी currency में करते हैं? US dollar में। बहुत ही लिमिटेड बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट्स होते हैं जिसमें थोड़ा मोड़ा ट्रेड होता है लोकल currency में, जैसे कि इंडिया यूएई के बीच में बात चल रही है, इंडिया रशिया के बीच में भी बात चल रही है। कुछ एक्सटेंट तक अपने आप को एक्सचेंज रेट की जो वल्नरेबिलिटी है उससे बचाने के लिए दोनों एक दूसरे की currency में ट्रेड करने लगते हैं। बट होता क्या है, इस इशू को यदि अपन समझें तो जैसा कि हुआ ईरान के केस में, ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगे क्योंकि अलेज किया गया कि ईरान न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप कर रहा है। रशिया के ऊपर यूक्रेन वॉर रशिया यूक्रेन वॉर में क्या हुआ, रशिया को स्विफ्ट नेटवर्क से निकाल दिया गया। ऐसा ही चाइना भी अपना अल्टरनेट रेनमिनबी जो उसकी ऑफिशियल currency है उसे इंटरनेशनलाइज करने की बात कर रहा है। अब होता क्या है, इन सब countries they are adversaries to United States, मतलब कि इनके फायदे में क्या रहेगा यदि इनकी currency जो US dollar है वो है अमेरिका एंड इट्स अलाइज की currency, इस डोमिनेशन से बाहर निकल के यदि कुछ भी होता है तो Iran, China and Russia, the adversaries could be blocked out of accessing this. जैसे कि स्विफ्ट नेटवर्क है, स्विफ्ट नेटवर्क से रशिया को बाहर निकाल दिया गया। हुआ क्या, रशिया अपने ही फंड को एक्सेस नहीं कर पा रहा है। इस वजह से जो वेस्टर्न कंट्रीज के एडवर्सरीज हैं वो चाह रहे हैं कि यूएस का जो डॉलर है उसके बदले इनकी करेंसीज का prominence and use in the global market बढ़े। This phenomena is known as de dollarisation. तो दोनों के दोनों अलग कॉन्सेप्ट हैं। Dollarisation का मतलब ये नहीं है कि increasing use of dollar, dollarisation का मतलब है कि adoption of dollar as a legal currency of by a particular country, that is dollarisation. और डी dollarisation है challenging the hegemony of dollar in the international transactions. दोनों के बीच में ये डिफरेंस है। अब बात वापस आते हैं dollarisation के मुद्दे में। तो Javier Milei ने ये डिमांड क्यों करी, ऐसा इन्होंने अपने मैनिफेस्टो में इसलिए लिखा क्योंकि अर्जेंटीना इस समय बहुत क्रिटिकल सिचुएशंस फेस कर रहा है। नंबर वन, यदि आप देखोगे तो इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है, सौ परसेंट से भी ज्यादा है, और इसी की वजह से इन्फ्लेशन ज्यादा होता है तो लोगों की परचेसिंग पावर कम हो जाती है। मतलब कि जो लोग खरीद पा रहे हैं पहले से कम खरीद पा रहे हैं। आसान भाषा में समझे तो मान लो पहले एप्पल आता था पचास रुपए में, अब इन्फ्लेशन की वजह से एप्पल की न्यू कॉस्ट हो गई सौ रुपए। मान लो पर्सन की इनकम है रुपीस टू हंड्रेड, तो इनकम तो दोनों केस में सेम ही रही, इन्फ्लेशन बढ़ गया, तो जो आइटम परचेस कर सकता था पहले दो एप्पल परचेस कर सकता था, नहीं पहले चार एप्पल परचेस कर सकता था, अब दो ही एप्पल परचेस कर सकता है। मतलब कि the ability of person to purchase the item कम हो गए due to inflation. This phenomena of rising cost is known as inflation. This is the idea. अब यदि अपन समझते हैं, इसी वजह से लोग जो है अर्जेंटीना में बहुत ज्यादा गरीब हो गए हैं। In fact more than sixty percent of the population of Argentina has went below the poverty line. तो ये भैया ने सजेस्ट किया कि हम Dollarisation करेंगे। अब द आइडिया इज Dollarisation करने से economy का क्या रिलेशन, क्या इन सबसे बाहर आ सकते हैं, we are going to study that. तो द फर्स्ट थिंग इज, आप हाइपर इन्फ्लेशन जो होता है, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा हो गया, 100% से ज्यादा हो गया, उस केस का ये सॉल्यूशन माना जाता है। कैसे? यदि आप देखोगे तो इन्फ्लेशन दो कारणों की वजह से होता है। एक डिमांड पुल इन्फ्लेशन और एक है सप्लाई फैक्टर्स, जिसे सप्लाई फैक्टर्स की वजह से। अब यदि डिमांड है, मतलब कि यदि लोगों में अचानक से पैसा जो रुपीस है वो ज्यादा हो गया, ठीक है, आप पूरी कंट्री में एक एक लाख रुपए बांट दो तो शॉपिंग बढ़ जाएगी। अब शॉपिंग तो बढ़ गई, लेकिन मान लो लोग एप्पल खरीदने लग गए, लेकिन क्या होगा, एप्पल का प्रोडक्शन तो कांस्टेंट है, एकदम से रातों रात बढ़ाया नहीं जा सकता। तो इससे क्या होगा, डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई लेकिन सप्लाई वही रहा, देयरफॉर होगा क्या, प्राइस बढ़ जाएगी। And this is what inflation is. Second factor is supply related. यदि सप्लाई कम हो जाए, सप्लाई कम हो गई तब भी डिमांड रिलेटिवली बढ़ गई, therefore that would also lead to inflation. तो अब होता क्या है, जब भी सरकार के पास इशू आता है, सरकार क्या करती है, RBI mainly central government, central government क्या करता है, जो अर्जेंटीना का आरबीआई रहेगा वो क्या करेगा, नोट को प्रिंट कर देगा। अब नोट जैसे ही प्रिंट किया, मतलब क्या हो गया, सप्लाई ऑफ पीसो जो उनकी currency है बढ़ गई मार्केट में, लोग दनादन शॉपिंग करेंगे और इस वजह से इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। That is a basic idea. इस वजह से यदि डॉलर आपकी ऑफिशियल currency होगी तो आप उसको प्रिंट ही नहीं कर सकते, क्योंकि वो आपके अधिकार में ही नहीं है, तो कभी भी हाइपर इन्फ्लेशन जैसी नौबत आएगी ही नहीं। That is the first reasoning. Second, यदि आप देखोगे आज की डेट में ग्रोथ के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, जैसे मान लो मैं एक इन्वेस्टर हूं, मैं इन्वेस्टर हूं, मैं चाहूँगा इंडिया की economy में मैं पैसा डालना चाह रहा हूं, मैं एफडीआई डालना चाह रहा हूं, तो यदि इंडिया का जो रुपीस है उसकी वैल्यू लगातार गिर रही है तो ट्रेड के लिए अनफेवरेबल होगा। हो सकता है इन्वेस्टर सोचे मुझे कब नुकसान हो जाए, कब पुल आउट करना पड़े, तो मुझे क्या ट्रेड जो एक्सचेंज रेट मिलेगी वैरी कर सकती है। इस वजह से वो फ्लक्चुएटिंग, जहाँ बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन होगा, अनप्रिडिक्टेबिलिटी रहेगी, वहाँ पर इन्वेस्ट नहीं करेंगे। तो यदि अब कोई कंट्री जैसे अर्जेंटीना ने डॉलर को अडॉप्ट कर लिया, डॉलर को अडॉप्ट किया तो डॉलर दुनिया की सबसे ज्यादा स्टेबल currency है, सबसे ज्यादा हार्ड currency है, हमेशा डिमांड रहती है डॉलर की। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, currency स्टेबल होगी। तो इट इज अलेज्ड, ऐसा माना जा रहा है कि इन्वेस्टमेंट अर्जेंटीना में बढ़ जाएगा। जैसे ही फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इस वजह से ग्रोथ भी अर्जेंटीना की इकोनॉमी की बढ़ जाएगी। That is the idea. Similarly अब यदि आपकी currency डॉलर है तो आप डॉलर को कैसे अर्न कर सकते हो? सिंगल मात्र एक तरीका है डॉलर को अर्न करने का, आप एक्सपोर्ट बढ़ाओ। तो आप एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ के पाथ को अडॉप्ट करोगे और एक्सपोर्ट करने से आपको फायदा मिलेगा, डॉलर आएगा, इकोनॉमी बढ़ेगी। That is the basic idea. इसके अलावा जो फ्लक्चुएशंस की वजह से अभी अपन ने देखा दो तिहाई लोग जो हैं बिलो poverty line चले गए हैं, तो फ्लक्चुएशन नहीं होगी तो लोगों की इनकम और परचेसिंग पावर पैरिटी प्रोटेक्ट रहेगी, जितना खरीद सकते हैं प्रोटेक्टेड रहेगी। ये मेजर रीजंस हैं। इसके अलावा एक और रीजन दिया जा रहा है कि अभी क्या हो रहा था, अर्जेंटीना में लगातार बहुत समय से प्रॉब्लम चल रही है, तो ये माना जा रहा है कि अर्जेंटीना में लगभग से लगभग 50% जो है कैश करीब करीब है जो फॉरेन बैंक्स में रखा गया, कैश प्लस अदर डिपॉजिट्स इसको फॉरेन बैंक्स में रखा जा रहा है। ये किसमें डिनोमिनेटेड है? मेजरली US डॉलर में। तो यदि US डॉलर को ऑफिशियल currency अडॉप्ट किया जाएगा तो ये सारा का सारा पैसा अर्जेंटीना में वापस आ जाएगा। वापस आएगा तो लोग खरीदेंगे, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा और पूरी की पूरी ग्रोथ साइकिल प्रोपेल होगी। That is the idea. But ऐसा नहीं है कि इस आइडिया में सब कुछ ग्रीन ही है, कुछ नेगेटिव्स भी हैं। सबसे पहला क्या नेगेटिव है कि अभी क्या होता है, देखो जैसे ही मान लो इंडिया है, ये आरबीआई है, इंडिया ने देख रहा है कि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, महँगाई बढ़ रही है, तो आरबीआई क्या करेगा, जो लेंडिंग रेट्स हैं बेसिकली रेपो रेट यूज करता है, रेपो रेट को बढ़ा देगा, रेपो रेट को बढ़ा देगा तो उससे क्या होगा, जो कैश फ्लो है बैंक के थ्रू जो आता है मार्केट में कम हो जाएगा, कैश फ्लो कम होगा तो इन्फ्लेशन अपने आप, लोग खरीद नहीं पाएँगे, खरीद नहीं पाएँगे तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। ये आरबीआई या सेंट्रल गवर्नमेंट कर, सेंट्रल बैंक कर सकता है। बट यदि आप डॉलर को अडॉप्ट कर दो तो आप ये monetary policy as a tool आपके पास खत्म हो गया, वो यूज ही नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट एक और बात है, यदि अपन मान लो एप्पल है प्रेजेंटली रुपीज फिफ्टी का है और एक्सचेंज रेट वन डॉलर बराबर रुपीज फिफ्टी है। अब मान लो वन डॉलर बराबर रुपीज हंड्रेड हो गया, मतलब कि rupees has depreciated vis-a-vis compared to US dollar, rupee का डेप्रिसिएशन हो गया। अब इस सिचुएशन में आप एक डॉलर में कितना एप्पल खरीद पाओगे? यहाँ पर मान लो एप्पल की प्राइस है रुपीस, तो इस के इसको में आप वन केजी एप्पल खरीद पाते हैं इस सिचुएशन में, वहीं इस केस में आप टू केजी एप्पल को खरीद पाओगे। मतलब कि अब क्या होगा, यूएस के लोग ज्यादा एप्पल खरीद पा रहे हैं, तो इस केस में क्या होगा, यूएस के लोग इंडिया से ज्यादा से ज्यादा एप्पल को इंपोर्ट करेंगे, मतलब कि इंडिया का एक्सपोर्ट बढ़ गया। और ये टूल बहुत बार कंट्रीज यूज करती हैं कि अपने currency को इंटेंशनली डेप्रिशिएट कर देती हैं, कम कर देती हैं, ताकि इस फंडे से उनका एक्सपोर्ट बढ़ेगा। यदि आप डॉलराइज कर दोगे अपनी इकोनॉमी को तो डेप्रिसिएशन ऑफ currency भी आपके हाथ से, ये टूल भी खत्म हो गया। That is one issue. इसके बाद अब एक जो थ्योरेटिकल आर्ग्यूमेंट रेस किया गया है कि भैया आपने जो बोला कि आप प्रिंट नहीं कर सकते, पैसा प्रिंट करके प्रिंट कर लोगे तो आप लोगों को बांटोगे पैसा, वेलफेयर स्कीम्स नहीं चलाओगे, मतलब फ्री बीज चलाओगे, that is the idea. तो यदि आप पैसा प्रिंट नहीं कर सकते, इसका मतलब ये नहीं कि आप ओवरस्पेंड नहीं कर सकते। कैसे आप कर सकते हो? गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट बिल्कुल एक प्राइवेट एंटिटी की तरह मार्केट से बोरो कर सकती है, मार्केट से बोरो करके खर्च कर दो। तो यदि ये आर्ग्यूमेंट ट्रू करता है तो the entire argument of de dollar, जो dollarisation है वो होल्ड ही नहीं करता। That is another thing. इसके बाद एक और जो मेजर बात कही गई है वो कही गई है कि dollarisation को अडॉप्ट करने के लिए आपके पास डॉलर तो होने चाहिए, तो कम से कम 40 बिलियन डॉलर आपको चाहिए, जो कई मानते हैं अर्जेंटीना के पास है, कई मानते हैं नहीं है। That is one contention. अब ऐसा है कि ऐसा नहीं है कि dollarisation के लिए ये पहली कंट्री, इनफैक्ट यदि आप लैटिन अमेरिका में देखोगे तो लैटिन अमेरिका में ही तीन कंट्रीज हैं, El Salvador, Ecuador and Panama. ये तीन कंट्रीज हैं जिनकी ऑफिशियल टेंडर US dollar है, मतलब कि ये डॉलराइज्ड इकोनॉमी है। और ये तीनों के यदि अपन देखें तो तीनों में 1990s में टर्बुलेंस था, तीनों में कुछ ना कुछ रीजंस, इन्हीं रीजन से जूझते हुए अडॉप्ट किया डॉलर को, और अभी राइट नाउ इनकी केस स्टडी, इनकी स्थिति ओवरऑल बेटर है। तो कई लोगों का मानना है dollarisation could be a way forward, इसीलिए एक केस स्टडी अपन करते हैं। इनफैक्ट यदि पर यदि एक डिफरेंस यदि अपन समझें तो ये जो तीनों की तीनों कंट्री है ना, ये ज्यादा बड़ी कंट्री नहीं है, स्मॉलर कंट्रीज है, और अर्जेंटीना कंपैरेटिवली बड़ी इकोनॉमी है। तो अर्जेंटीना यदि करता है तो it would be the first bigger country जो ऐसा करते हैं। इसके बाद इनफैक्ट आप देखोगे जैसे El Salvador ने 2021 में इन्होंने बिटकॉइन को भी लीगल टेंडर मान लिया था। अभी इनके यहाँ बिटकॉइन भी लीगल टेंडर है, मतलब कि ये तो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, छोटी कंट्री है तो बहुत ज्यादा डिफरेंस आना नहीं है। ऐसा अब एक केस स्टडी अपन देखते हैं जो है Ecuador की, Ecuador की क्या है, 1990s में बहुत हाई इन्फ्लेशन था, लगभग लगभग 67% इन्फ्लेशन था, जीडीपी लगातार गिर रही थी और डेप्रिसिएशन हो रहा था currency का, currency की वैल्यू घट रही थी। तो 2000 में US dollar अडॉप्ट कर लिया और उसके बाद से जो सिचुएशन है कंपैरेटिवली बहुत अच्छी है कि पॉवर्टी रेट डिक्लाइन हुई है, इन्फ्लेशन 4% है और बाकी सारे पैरामीटर्स भी इंप्रूव हो रहे हैं। लेकिन इसमें एक चीज है कि Ecuador के पास गैस एंड ऑयल रिजर्व्स बहुत सब्सटैंशियल अमाउंट पर है, तो इस वजह से क्या है कि ये भी एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। इस वजह से आप 2014 के बाद देखोगे जब ऑयल की रेट्स कम हुई है इंटरनेशनली, तो जितने भी पैरामीटर्स हैं Ecuador के, ग्रोथ रेट हो गई, फॉरेन, फॉरेन डिनोमिनेशन या currency का डिप्रिसिएशन, सब का सब गिरा है। तो dollarisation is not a panacea for all the problems, economic problems. Answer में यही कंक्लूजन लिखना है, यदि dollarisation आप अडॉप्ट करो या ना करो वो कंट्री की ओन सर्कमस्टांसेस पे डिपेंड करता है, but dollarisation has to be accompanied by better economic, uh, capabilities, reforms for the management of the macro economic stability and other necessary जो भी इकोनॉमिक नेसेसिटीज के हिसाब से। That is the idea. ठीक है, that's all, have a nice day.